चीन ने भारत को बहुत बड़ी गीदर भब की दी है चीन की मीडिया ने चैलेंज करते हुए कहा है कि अगले दो हफते के भीतन चीनी सेना भारत पर हमला करतेगी लेकिन क्या सच में ऐसा होगा? क्या वाकई चीन की सेना भारत से टकराने वाली है? आईए आपको बताते हैं कि इस दावे और दावे के पीछे की हकीकत क्या है? दरसल भारत की तरह ही चीन की लोकल मीडिया में भी अब भारत और चीन की तनातरी को लेकर काफी बातें शुरू हो गई है चीनी मीडिया के एक्सपोर्ट भी अपनी राय रख रहे हैं और चीनी मीडिया के इनी एक्सपोर्ट का कहना है कि चीन भारतिय सेना की तैनाती को अब बरदाश्ट करने वाला नहीं है अगले दो हफ़ते के अंदर वो छोटे अस्तर का सैन्न उपरेशन शुरू कर सकता है इसके पीछे वज़ा क्या है ये समझे दरसल चीन में शुकरवार को 6 मंत्रालियों और सेना से जुड़े संस्थानों की हाई लेवल मीटिंग हुई इस मीटिंग में डोकलाम में भारतिय सेना की तैनाती को लेकर चीन क्या अक्षन ले सकता है इस पर विचार विमर्शुआ आपको बता दें कि चीन की दादागीरी के सामने भारत भूटान के साथ चटान की तरह खड़ा है क्योंकि भारत जानता है कि भूटान जैसे कमजोर देश को धमका कर चीन इस इलाके में भारत के लिए आने वाले सालों में खत्रा पैदा कर सकता है भारत भी कई बार चीन को अतिक्रमन ना करने की चेताबनी दे चुका है भारत चाहता है कि मसला शांति पूर्ण तरीके से सुल्जे लेकिन चीन इलाके में अपनी दादागीरी दिखाने पर अड़ा हुआ है पिछले एक महीने से चीन की बंदर गुर्कियों का दौर लगातार चल रहा है लेकिन इस बार चीन को भी भारत का खौफ है लिहाजा वो अपना एक एक कदम सभाल कर उठा रहा है और पूरी कोशिश इत बात की कर रहा है कि बिना कुछ किये ही मामला धमकी से संभल जाए तो अच्छा है और इसलिए अपने इंटर्नल मीडिया के जरिये चीन एक बार फिर से अपनी वही पुरानी कोशिश कर रहा है इंडिया निउस वाइरल की रिपोर्ट